Hello friends, welcome to Money Track. आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं BSF Border Security Force के जो रिक्रूटमेंट निकली हैं उन पे आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं। BSF Constable GD के स्पोर्ट्स के जो रिक्रूटमेंट है वो आई है, उस पर आप अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे आप स्टेप बाय स्टेप अप्लाई कर सकते हैं जीडी के लिए। अगर तो अगर आपने अभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। तो चलिए देखते हैं कि कैसे आप तो चलिए देखते हैं कि कैसे आप BSF Constable GD के जो स्पोर्ट्स के फॉर्म है उनको अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है, जिसकी लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है और यहाँ आपको दिखेगा करंट रिक्रूटमेंट ओपनिंग्स, तो आपको यहाँ से अप्लाई कर देना है। अप्लाई करने के बाद आपके पास पर्सनल इन्फॉर्मेशन की डिटेल आ जाएगी। तो आपको यहाँ से अपना अपना नाम डालना है और यहाँ मोबाइल नंबर और यहाँ ईमेल आईडी। जैसे ही आप ये तीनों डालेंगे उसके बाद आपको जनरेट ओटीपी कर देनी। ओटीपी आपके मोबाइल और ईमेल पे जाएगी, जहाँ से आपको इसको वेरीफाई करा लेना है। वेरीफाई करने के बाद आपको अगला स्टेप पे चलना है। इसके बाद आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए आपने जो ईमेल आईडी डाली थी उसको आपको यहाँ फिल कर देना है और यहाँ से आपको पासवर्ड डाल देना है जो आपके मोबाइल पे आया होगा। उसके बाद I am not robot पे क्लिक करने के बाद लॉगिन कर दें। तो आप यहाँ डैशबोर्ड पे आ जाएंगे। डैशबोर्ड पे आने के बाद आपको यहाँ दिखेगा कि प्रोफाइल आपकी अभी ज़ीरो परसेंट दिखा रही है, तो आपको इसको पूरी फिल करना है और हंड्रेड परसेंट तक करना है। तो सबसे पहले आप प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे। प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद आपको आइडेंटिटी डिटेल्स के लिए आ जाएगा। तो सबसे पहले आपको आइडेंटिटी टाइप डाल देना है, जो आपके पास हो PAN card, Aadhaar card, voter ID, वो आपको यहाँ डाल देना और उसका सर्टिफिकेट नंबर आपको यहाँ फिल कर देना है। फिल करने के बाद उसके बाद आपको एडिशनल इन्फॉर्मेशन में आ जाना। एडिशनल इन्फॉर्मेशन में डेट ऑफ बर्थ में आपको कैलेंडर आएगा, तो कैलेंडर में अपनी डेट को सिलेक्ट कर लेनी है और आपकी यहाँ एज ऑटोमेटिक आ जाएगी। उसके बाद आपको नेशनलिटी में अपनी इंडियन रखना है। उसके बाद आपको अपने पिता का नाम डाल देना है, माता का नाम डाल देना है और permanent identification mark on body, अगर आपके शरीर पे कोई भी चिन्ह या जले का निशान कुछ भी है तो आपको यहाँ फिल कर देना है। जेंडर लिंग को सिलेक्ट कर लेना। उसके बाद मैट्री मटेरियल स्टेट को आपको अपना सिलेक्ट कर लेना, मैरिज अनमैरिज जो हो आप वो सिलेक्ट कर ले। इसके बाद आप आ जाएंगे कैटेगरी रिजर्वेशन पे।
यहाँ पे आपको अपनी रिलीजियन सेलेक्ट कर लेनी है। उसके बाद कैटेगरी आप सेलेक्ट कर लें, S C, O B C, E W E, general, जो भी सिलेक्ट करेंगे आपको वहाँ से इसका सर्टिफिकेट नंबर डालना होगा, सर्टिफिकेट इशू स्टेट डालना होगा, सर्टिफिकेट इशू डिस्ट्रिक्ट डालनी होगी और सर्टिफिकेट इशू कब किया गया डालना होगा और सर्टिफिकेट इशू डेट डालनी होगी, अथॉरिटी सॉरी अथॉरिटी डालनी होगी और यहाँ पे डेट डालनी होगी। इसके बाद आपको यहाँ सब कैटेगरी रिजर्वेशन पे आएगा तो आपको यहाँ are you differently abled person है तो यस कर दें, या अगर नहीं है तो नो कर दें। अगर आप यस करते हैं तो आपको डिटेल भरनी होगी और यहाँ से आपको are you ex serviceman, अगर आप भूतपूर्व सैनिक हैं तो यस कर दें, अगर नहीं है तो नो कर दें। अगर आप यस करते हैं तो आपको डिटेल भरनी होगी। इसके बाद आपका डिपार्टमेंटल आ जाता है, विभागीय जो आपका हो सिलेक्ट कर ले, वरना इसको नो कर दें। तो सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट डिटेल आ जाएगी एड्रेस की, तो आपको यहाँ से अपना एड्रेस को पूरा फिल करना है, जो भी आपका एड्रेस हो। उसके बाद आपको यहाँ पिन कोड डालना है। इसके बाद स्टेट, डिस्ट्रिक्ट, विलेज और पुलिस स्टेशन का नाम डालना है। इसके बाद आपको करस्पॉन्डिंग एड्रेस में आपको देख लेना, अगर आपका सेम है तो सेम करस्पॉन्डिंग एड्रेस कर दें। अगर आपका करस्पॉन्डिंग एड्रेस यानी कि जहां आप प्रेजेंट में रहते हैं वो अलग है तो आपको यहां से फिल करना है। अगर आपका करस्पॉन्डिंग सेम है तो सेम सेम कर दीजिए, अगर अलग है तो आपको अलग भरना होगा। उसके बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना होगा। सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आप अदर डिटेल्स में आ जाएंगे, जहां से पे आपको एनसीसी के लिए पूछा गया है। अगर आपके पास एनसीसी, एनसीसी सर्टिफिकेट है तो यस कर दें, वरना यहाँ नो कर दें। फिजिकल सर्टिफिकेट में जो आपकी रिक्वायरमेंट है वो आपको यहाँ भरना है, अगर उससे कम नहीं भरना है। अगर आप उससे कम भरेंगे तो आपका रिजेक्ट भी हो सकता है। तो आप अगर जितना जितनी हाइट मांगी गई है आपको उतनी भरनी है और जितनी आपकी हो वो उसको फिल कर दें। यहाँ पे हाइट भरना है, यहाँ चेस्ट भरना है और यहाँ पे वेट का को फिल करना है। इसके बाद आप आ जाते हैं ब्लैक लिस्ट यानी डिक्लेरेशन पे। अगर अगर आपके खिलाफ कोई भी क्रिमिनल केस ऐप है तो आपको यहाँ पे यस करना है, अगर नहीं है तो आपको नो कर देना है। नो करने के बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आप अगले पे आ जाते हैं जो कि है क्वालिफिकेशन डिटेल। क्वालिफिकेशन डिटेल में सबसे पहले आपको क्वालिफिकेशन टाइप भरना है। सबसे पहले आप हाई स्कूल को सिलेक्ट कर लें, अगर आपने इंटर भी किया है तो इंटर को सिलेक्ट कर लें। उसके बाद ग्रेजुएशन, तो आपको यहाँ से एक एक करके सारे ऑप्शन आ जाएंगे। जो सबसे पहले आपको हाई स्कूल सिलेक्ट करना है, उसके बाद हाई स्कूल का सर्टिफिकेट नंबर, कब आपने पास किया है और स्टेट कहाँ से पास किया है और बोर्ड का नाम डाल देना है। उसके बाद आपको ऐड पे क्लिक करना है। इसके बाद आपकी जो हाई स्कूल की डिटेल होगी वो सेव हो जाएगी। और उसके बाद अगर आप अपनी इंटर की डिटेल डालना चाहते हैं तो फिर से यहीं से आपको फिर से क्लिक करना होगा यहीं से और इंटर को सिलेक्ट करना होगा। इंटर का सर्टिफिकेट नंबर, ईयर, स्टेट और बोर्ड का नाम डालना होगा और फिर से ऐड करना होगा। इस तरह से आप अपनी एजुकेशनल डिटेल को फिल कर सकते हैं और यहाँ से ऐड कर सकते हैं, ग्रेजुएशन की भी कर सकते हैं। उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना करने के बाद आपको यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट के लिए पूछा जाएगा, तो अगर आप एम्प्लॉयमेंट हैं तो यस कर दें और उसके बाद आपको पूरा डिटेल भरना पड़ेगा कि कब से कब थे आप एम्प्लॉयमेंट, एम्प्लॉयमेंट टाइप कौन सा था आपका, एम्प्लॉयमेंट सॉरी एक्सपीरियंस टाइप भरना पड़ेगा, एम्प्लॉय टाइप भरना पड़ेगा, नेचर ऑफ एम्प्लॉयड भरना पड़ेगा, from date to name of post भरना पड़ेगा और आपको इंस्टीट्यूट और डिपार्टमेंट का ऑप्शन भरना पड़ेगा और सेव करना पड़ा। अगर आप नहीं आते हैं एम्प्लॉयमेंट में तो आपको यहाँ से नो कर देना और सेव कर देना है। के पास सर्टिफिकेट एंड डॉक्यूमेंट्स का अपलोड का ऑप्शन आएगा, यहाँ पे आपको अपनी अपलोड फ़ोटो करनी पड़ेगी, सिग्नेचर अपलोड करने पड़ेंगे, एस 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 सी यानी कि हाई स्कूल की जो सर्टिफिकेट है वो अपलोड करना पड़ेगा और यहाँ से इंटर का सर्टिफिकेट, यहाँ से कास्ट सर्टिफिकेट और आपको इन सबको फ़ोटो को आपको 20 के बी से 100 के बी के बीच में, सिग्नेचर को 20 से 50 के बी के बीच में, क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट है उनको आपको 30 के बी से 100 के बी के बीच में J P G, J P E G, P N G और पी डी एफ के फॉर्म में अपलोड करना है। अपलोड करने के बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर दें। सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आप फिर से डैशबोर्ड पे पहुंच जाएंगे, जहां से आपकी दिखेगी कि प्रोफाइल अपडेट हो चुकी है, जो कि 100% पूरी फुल हो चुकी है। उसके बाद आपको यहां अप्लाई न्यू एडवर्टाइजमेंट पे क्लिक करना है। फिर से आप करंट रिक्रूटमेंट ओपनिंग पेज पे आ जाएंगे, जहां से आपको अप्लाई here पे क्लिक करना है। यहां से आप इसके फॉर्म पे आ जाएंगे, जहां से आपको एकेडमिक क्वालिफिकेशन को फिल करना है। एकेडमिक क्वालिफिकेशन में अगर आप हाई स्कूल पास कर चुके हैं तो आपको यस करना है। उसके बाद आपको स्पोर्ट क्वालिफिकेशन में फिल करना है। स्पोर्ट क्वालिफिकेशन में यहाँ पे सिलेक्ट स्पोर्ट में आपको सारे स्पोर्ट्स के नाम दिए जाएंगे, जो भी आपका स्पोर्ट हो उसको सिलेक्ट कर लें। उसके बाद कंपटीशन भरना है। कंपटीशन में आपका जो भी हो, स्टेट हो, नेशनल हो, जो ओलंपिक हो, कोई भी कंपटीशन उसको आपको सिलेक्ट कर लेना। और अचीवमेंट, उपलब्धि हुई थी आपको किसमें, फर्स्ट मेडल, गोल्ड मेडल या सिल्वर, जो भी आपको मिला हो उसको सिलेक्ट कर लें। उसके बाद डे सर्टिफिकेट इशू डेट, तो सर्टिफिकेट इशू डेट आपको नोटिफिकेशन में दी गई है, जो कि आपको 2019 से 21 तक दी गई है, तो उसी के बीच की जो डेट हो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है जब आपको सर्टिफिकेट इशू किया गया। इस तरह से आपको अपनी सारी डिटेल भर लेनी है। उसके बाद फिजिकल स्टैंडर्ड में आपको अपनी कैटेगरी को सिलेक्ट कर लेना है। कैटेगरी सिलेक्ट करने के बाद आपकी जो हाइट है उसको और चेस्ट को और वेट को सारे को फिल कर देना है। उसके बाद आपको अपलोड स्पोर्ट्स डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना है।
अपलोड डॉक्यूमेंट्स में आपको जो स्पोर्ट का डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है वो 30 केबी से 100 केबी के बीच में होना चाहिए। जेपीजी, जेपीईजी, पीएनजी और पीडीएफ के फॉर्मेट में होना चाहिए। यहाँ से आप उसको अपलोड कर दें। स्पोर्ट सर्टिफिकेट अपलोड होने के बाद आपको अपलोड डोमिसाइल डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है। आपका निवास प्रमाण पत्र आपको यहाँ से कर लेना है, जिसकी 30 केबी से 100 केबी के पीडीएफ और जेपीजी में आपको अपलोड करना है। उसके बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट पे, उसके बाद आप सेंट्रल प्रेफरेंस में पहुंच जाएंगे, जहां से आपको डेट को सिलेक्ट कर लेनी है जब आप फॉर्म को फिल कर रहे हैं, और प्लेस को सिलेक्ट कर लेना है जहां से आप फिल कर रहे हैं। उसके बाद आपको सेंटर प्रेफरेंस भर लेना है। इसके बाद आपकी फ़ीस की जो डिटेल है उसको यहाँ फ़ीस आ जाएगी। फ़ीस के बाद आपको पेमेंट गेटवेज पे जाना है। पेमेंट गेटवेज में आपको यहाँ पेमेंट के सारे मोड मिल जाएंगे, card, net banking, UPI, wallet. आप उनमें से किसी भी को सिलेक्ट कर लें। सिलेक्ट करने के बाद आपको नीचे आना है, नीचे आपको डिक्लेयर कर देना है। इसके बाद आपको पे नाउ पे क्लिक कर देना है। पे नाउ पे क्लिक करने के बाद आपका फॉर्म फिल हो जाएगा और आपको यहाँ पे प्रिंट का ऑप्शन आ जाएगा। अभी मैंने फ़ीस को पे नहीं किया इसलिए मेरे में प्रिंट का ऑप्शन नहीं आ रहा है। तो आप जैसे ही फिल करेंगे आपको यहाँ प्रिंट का ऑप्शन आ जाएगा और आपका सारा कंप्लीट हो जाएगा फॉर्म। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हमने बात की है BSF के जो कांस्टेबल के जीडी के स्पोर्ट के फॉर्म है उनको आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो लाइक और सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।